ssc gd 2024 के सभी कैंडिडेट्स का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आप सभी मेल एंड फीमेल्स के लिए मैंने फाइनल कट ऑफ की वीडियो बनाई और उसको चैनल के ऊपर ऑलरेडी मैं अपलोड भी कर चुका हूं। वो वीडियो देखने के बाद जितने भी मेल्स थे, ज़्यादातर मेल्स की मैं बात करूंगा, उनके सवाल, उनके डाउट्स, उनके क्वेश्चन मार्क्स आने स्टार्ट हो गए हैं कि सर आपने जो कट ऑफ की वीडियो बनाई है ना वो गलत वीडियो बना दी है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के अंदर जो कट ऑफ गई थी वो दस नंबर गई थी, कहीं से ग्यारह नंबर गई थी, किस कहीं से आठ नंबर गई थी, बट आपने क्या बताया, कहीं से तीन नंबर, कहीं से चार नंबर, कहीं से ढाई नंबर, तो कहीं से पाँच नंबर। ऐसे में आपकी जो कट ऑफ है उसके ऊपर हम क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग इस बार भी जो कट ऑफ जाएगी वो दस नंबर, आठ नंबर या फिर सात नंबर इतनी ही जानी चाहिए। जैसा कि आप बता रहे हो तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर जाएगी, इतनी कम कट ऑफ नहीं जाएगी। सो उसी का जवाब देने के लिए ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। आप बार बार किसका उदाहरण दे रहे हैं, प्रीवियस ईयर का, प्रीवियस ईयर का, प्रीवियस ईयर में इतनी गई थी। सो आज मैं आपके सामने प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करने वाला हूं और उसके साथ कंपेयर करके मैं आपको बताऊंगा कि प्रीवियस ईयर और इस बार का जो एनालिसिस है उसके अंदर क्या डिफरेंस है, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ ज़्यादा क्यों गई थी और इस बार की कट ऑफ कम क्यों जाएगी, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और यकीन मानिएगा पूरी वीडियो अगर आपने ढंग से देखी तो आपका कट ऑफ को लेकर जो प्रीवियस ईयर से आप बार बार कंपेयर करते हो, जो डाउट आपका बार बार मन में आता है, वो सारे डाउट्स यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात अगर प्रीवियस ईयर की हो रही है तो हम बात करेंगे प्रीवियस भर्ती यानी कि 2022 और 23 की। 2022-23 के अंदर जो हमारी टोटल वैकेंसी थी, ठीक है भाई, जो टोटल हमारी वैकेंसी थी वो थी पचास हज़ार एक सौ सतासी वैकेंसी। ठीक है, ये सारा ऑफिशियल डाटा है, आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं, अदरवाइज आप गूगल करके इन चीज़ों को चेक भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं पीटी और पीएसटी की, पीटी पीएसटी की अब मैं यहाँ पर बात करूंगा। एक एक डेटा को बहुत आराम से समझते हुए चलना, क्योंकि जो आपके दिमाग में बहम बैठी है, जो आपके दिमाग में एक गलत कहीं से कैलकुलेशन बैठ गई है कि प्रीवियस ईयर की हाई गई थी तो इस बार भी हाई जानी चाहिए, वो सारी कैलकुलेशन अब मैं आपकी ठीक कर दूंगा। सो देखिए यहाँ पर अगर मैं सबसे पहले करूँ short listed, short listed for PT and PST, PT PST के लिए शॉर्ट लिस्ट कितने किए गए थे। सो अगर बात करते हैं मेल्स की, तो मेल किए गए थे तीन लाख तीस हजार चौहत्तर कैंडिडेट्स को। अगर मैं बात करता हूं फीमेल्स की कि फीमेल को कितना किया गया था, तो चालीस हजार नौ सौ चौबीस फीमेल्स को शॉर्ट लिस्ट किया गया था। किसके लिए? पीटी पीएसटी के लिए। अगर मैं यहाँ पर टोटल की बात करता हूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर टोटल की बात करता हूं तो तीन लाख सत्तर हजार नौ सौ अट्ठानवे जो कैंडिडेट्स हैं उनको शॉर्टलिस्ट किया गया था पीटी पीएसटी के लिए, ठीक है, सीबीटी के बाद। अब यहाँ पर पीटी पीएसटी कंडक्ट करवाया गया, पीटी PST conduct कितने कैंडिडेट्स का करवाया गया, एक बार वो भी हम देख लेते हैं। कंडक्ट कितने कैंडिडेट्स का आउट ऑफ तीन तीस में से। सो अगर मैं बात करता हूं मेल्स की, अगर मैं मेल की बात करता हूं तो तीन लाख सत्ताईस हजार चार सौ उनतीस मेल कैंडिडेट्स का जो फिजिकल है वो कंडक्ट करवाया गया। सेम अगर मैं बात करता हूं फीमेल कैंडिडेट्स की तो चालीस हजार सात सौ सत्रह कैंडिडेट्स थी फीमेल जिनका फिजिकल कंडक्ट करवाया गया, यानी 924 टोटल थी, चालीस नौ सौ चौबीस, जिसमें से चालीस सात सौ सत्रह का कंडक्ट करवाया गया। ठीक है, अगर यहां पर मैं बात करता हूं टोटल कैंडिडेट जिनका फिजिकल हुआ तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस कैंडिडेट्स, तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस कैंडिडेट्स का टोटल फिजिकल जो है वो कंडक्ट करवाया गया। ठीक है, अब यहां तक आपको डेटा समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर अगर मैं बात करता हूं qualified, qualified for DME, DME के लिए कितने क्वालिफाइड किए गए, अब एक बार आप वो देखिए। अगर मैं बात करता हूं मेल्स की, अगर मैं मेल की बात करता हूं तो एक लाख इकतीस हजार आठ सौ अड़तालीस मेल्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। अगर मैं बात करता हूं फीमेल की, अगर यहां पर मैं फीमेल की बात करूं तो एक लाख चौ, सॉरी, चौदह हजार चार सौ, चार सौ चौवालीस, चौदह हजार चार सौ चौवालीस फीमेल्स जो है इनको यहां पर शॉर्टलिस्ट किया गया। इसके बाद अगर मैं टोटल की बात करता हूं, अगर मैं टोटल की बात करता हूं तो टोटल एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे कैंडिडेट्स थे जिनको यहां पर शॉर्टलिस्ट किया गया। किसके लिए? डीएमई के लिए, यानी कि मेडिकल के लिए। ठीक है भाई, अब यहां पर अगर मैं बात करता हूं pass for, pass for DME, DME के लिए कितना परसेंट पास किया गया, तो एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे डिवाइडेड बाय टोटल थे तीन अड़सठ एक सौ छियालीस, यानी कि फोर्टी परसेंट जो थे वो यहाँ पर पास हुए। किसके लिए? डीएमई के लिए, आउट ऑफ आपके तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस कैंडिडेट्स। ठीक है भाई, अब देखिएगा, अब मेन कहानी जो शुरू होती है ना वो यहाँ से शुरू होती है और यहीं से जो चीजें है ना वो आपको समझ भी नहीं आती है। अब यहां से अगर मैं बोलता हूं तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस, तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस शॉर्टलिस्ट किए एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे, तो यहां पर कितने बच्चों को आउट किया गया? दो इक्कीस आठ सौ चौवन, दो लाख इक्कीस हजार आठ सौ चौवन कैंडिडेट्स को यहां पर क्या किया गया? बाहर किया गया भाई। ठीक है, अब आप जो, अ, कट ऑफ की बार बार बोलते हो कि कट ऑफ हाई गई थी, हाई गई थी, हाई गई थी, अब वो चीज यहां से शुरू होने वाली है कि आपकी जो कट ऑफ है वो हाई क्यों गई थी। तो देखिए, तीन लाख अड़सठ हजार एक सौ छियालीस टोटल कैंडिडेट्स थे जिनको शॉर्ट लिस्ट किया गया था। किसके लिए? पीटीपीएसटी के लिए। अब उसमें से कितने कैंडिडेट्स को सिर्फ शॉर्टलिस्ट किया गया अब फाइनली डीएमई के लिए एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे। तो यहां पर अब तीन अड़सठ एक सौ छियालीस में से अगर एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे कैंडिडेट्स को जो है अंदर लेना है और दो लाख इक्कीस हजार आठ सौ चौवन कैंडिडेट्स को बाहर करना है, तो सबसे पहली कंडीशन जो फर्स्ट फिजिकल की फिजिकल की जो कट ऑफ लगेगी वो यहां पर हाई जाएगी, ठीक है। इस चीज को आप मान रहे हो कि दो लाख इक्कीस हजार आठ सौ चौवन कैंडिडेट्स को बाहर करना है, एक को नहीं करना, दो को नहीं करना, दस को नहीं करना, दो लाख इक्कीस हजार आठ सौ चौवन कैंडिडेट्स। तो यहां पर फिजिकल की जो कट ऑफ है वो क्या जाएगी, हाई जाएगी। सेकंड, सेकंड भी आपको मैं बात बता रहा हूं, वो भी देखिएगा। अभी अभी एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे को शॉर्ट लिस्ट किया गया फॉर मेडिकल, ठीक है। वैकेंसी है पचास हजार एक सौ सतासी, ठीक है, पचास हजार एक सौ सतासी टोटल वैकेंसी है। कितने का डिफरेंस आ गया, छियानवे हजार एक सौ पांच कैंडिडेट्स, यानी कि मेडिकल में वैकेंसी से छियानवे हजार एक लाख कैंडिडेट्स जो हैं उनको एक्स्ट्रा बुलाया गया, उनको ज़्यादा बुलाया गया। अब एक लाख कैंडिडेट्स को बाहर करना पड़ेगा। मैं नहीं मानता हूं कि भाई चलो बाद की बात है कि कितने बच्चे मेडिकल फिट हुए होंगे, लेकिन जब बोर्ड ने एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे कैंडिडेट्स को बुलाया तो मेडिकल बोर्ड को ये नहीं पता था या फिर वो नहीं चाहता कि हर बच्चा जो है वो क्या निकले, अनफिट निकले। उसकी नज़र में ये था कि हर जो बच्चा है वो मेडिकली फिट होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन उसका यहां पर किया जाएगा। सो यहां पर किया गया तो एक लाख लगभग, मैं मोटा मोटा बोल रहा हूं, एक लाख छियानवे हजार एक सौ पांच का ऑफिशियल डाटा है, लेकिन एक लाख आपके समझाने के लिए इजीली हमें समझ में आ जाता है जीरो की टर्म में कि एक लाख बच्चे ज्यादा बुलाए, तो यहां पर अब कितने बच्चे बाहर करने थे, एक लाख बच्चे यहां पर बाहर करने थे। सो अगेन फिजिकल डीएमई की जो कट ऑफ थी, डीएमई की जो कट ऑफ थी वो भी यहां पर क्या गई, हाई गई, क्योंकि यहां पर दो लाख निकालने हैं, यहां पर एक लाख, दो लाख का सीधा सीधा आधा निकालना है, ठीक है ना। सो यहां पर दो, यहां पर एक लाख, इसलिए जो कट ऑफ गई थी वो प्रीवियस ईयर की हाई गई थी, क्योंकि प्रीवियस ईयर से जो कैलकुलेशन की जा रही थी वो फर्स्ट स्टेज, इसको मैं बोलूंगा स्टेज वन पे की जा रही थी, और इसे मैं बोलूंगा स्टेज टू के अंदर यहां पर आपकी कैलकुलेशन की जा रही थी, यानी कि दो जगह आपके जो बच्चे हैं उनको बाहर किया जा रहा था, यानी कि जो कैंडिडेट्स थे उनको बाहर किया जा रहा था। एक बार दो लाख को बाहर कर रहे थे और एक बार एक लाख, टोटल कितने बच्चों को सिर्फ कितने लेने थे, पचास एक सौ सतासी, ठीक है। अब मैं आ जाता हूं इस साल की 2024 की जो वैकेंसी है उनके ऊपर। अभी देखिए फिजिकल क्वालिफाई कर दिया है, ठीक है। फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद स्टार्टिंग में आप सभी लोग जानते हो बहुत बहुत हार्ड वो मेडिकल लेके चले हैं, इतना हार्ड वो मेडिकल लेके चले थे कि उसमें बच्चे पास ही नहीं हो पा रहे थे, छोटी छोटी चीजों में पॉइंट थ्री मेडिकल दे रहे थे। लेकिन जैसे जैसे उनको लगा कि अब जो रेशियो है वो बैलेंस में आ गया, क्योंकि फिजिकल पास कर रहे हो, शुरू में चालीस पैंतालीस प्रतिशत जो है वो फिजिकल को पास कर रहे थे, उसके बाद तीस से चालीस परसेंट ही जो है मेडिकल पास कर रहे थे। लेकिन बाद में जैसे पंद्रह दिन का समय बीता, जो ये रेशियो था वहां पे प्रेजेंट थे वो भी 40-45 थे, उसमें से पास भी जो हो रहे थे वो भी 40 परसेंट ही हो रहे थे। लेकिन 15 दिन के बाद जो रेशियो था वो एकदम से बढ़ गया। कितना? पैंसठ परसेंट पे चला गया प्रेजेंट का, उसके बाद पास का चला गया पैंसठ परसेंट पे और फिजिकल और मेडिकल का चला गया पैंसठ से सत्तर परसेंट पे। अब मेडिकल सत्तर परसेंट पे आने के बाद इन्होंने जिस तरह से बैलेंस करके चले दो हज़ार चौबीस वाली वैकेंसी में, पहले तो बाहर कर दिया सबको, उसके बाद बैलेंस बनाने लगे कि कम से कम पचास हजार जो बच्चे हैं वो एक्स्ट्रा होने चाहिए वैकेंसी से। सो इस बार की जो वैकेंसी है उसमें आप देखोगे कि लगभग साठ से सत्तर हजार जो कैंडिडेट्स हैं वही एक्स्ट्रा मिलेंगे आपकी वैकेंसी से, ठीक है। सो अभी आप खुद एक बात सोच के देखिए, अपने दिमाग पर जोर डालिए, अगर एक तो दो लाख एक सौ, दो लाख बच्चों को बाहर निकालना है, उसके बाद एक लाख बच्चों को निकालना है, तो कट ऑफ ऑब्वियस सी बात है भाई ऊपर जाएगी। लेकिन इस बार दो लाख को हटा दो आप, सिर्फ और सिर्फ छियानवे हजार भी आप मान के चल लो ना, तो भी आप मान लो, चलो मोटा मोटा छियानवे पकड़ लो, तो भी यहां पर जो ये वाली स्टेज हटने से डायरेक्ट एक जगह कट ऑफ लगेगी। और इसी वजह से जो कट ऑफ का स्टेज था जो यहां पर हाई जाने वाली थी वो ऑलरेडी यहां पर क्या हो जाएगी, डाउन आपकी हो जाएगी, ठीक है ना। सो इस चीज को बहुत ज्यादा कंसीडर करने की जरूरत है। और अभी अब मैं क्या करूंगा, जैसे ये एनालिसिस तो मैं आपको करंट का दिखा रहा हूं कि क्या कुछ हो रहा है, ठीक है, क्या कुछ आपका एनालिसिस चल रहा है। अभी आ, मैंने एक प्रीवियस वीडियो बनाई थी डेटा के ऊपर, ठीक है, वो मैं इसके बाद जो मैं अभी बात आपके साथ कर रहा हूं, इसके बाद जब मैं एंड कर दूंगा, इसके बाद मैं वो डेटा आगे लगा दूंगा जिसके अंदर मैंने आपको सारा डेटा समझाया है। हो सकता है आपने वो डेटा नहीं देखा हो, एक बार वो डेटा भी आप समझने की कोशिश करना, वो पंद्रह मिनट का डेटा है, उसको देखने के बाद आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि क्यों आखिर आपकी जो कट ऑफ है वो जो दस नंबर गई थी उससे बिल्कुल आधी हो गई है भाई। अगर किसी की दस गई थी पांच पे आ गई है, किसी की आठ गई थी चार पे आ गई है, क्योंकि यहां से जो स्टेजेस है ना वो ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुकी हैं, वो ऑलरेडी आउट हो चुकी है। सो आप इन चीजों को भी कंसिडर करके देखो। ये इतना बड़ा जो एनालिसिस मैं आपके सामने लेके आया हूं, सब ऑफिशियल लेके आया हूं, कुछ भी अपनी तरफ से नहीं है। और ये एनालिसिस जब आप देखेंगे तो आप समझेंगे, अरे यार ये स्टेज तो हमने मिस कर रहे हैं, अरे यार ये स्टेज तो हम मिस कर रहे हैं, अरे हम तो ये चीजें नहीं कर रहे। तो आपके कैलकुलेशन में और मेरे कैलकुलेशन में यही फर्क मिलेगा कि आप सिर्फ प्रीवियस ईयर की कट ऑफ को कर रहे हो कि फिजिकल इतना गया, मेडिकल इतना गया, इस बार कम कैसे हो गया, ठीक है। ऐसा नहीं है, पूरा एनालिसिस मैंने समझाया, इसके साथ आप कंपेयर करो, अ, दो हज़ार चौबीस को कंपेयर करो, then you will find कि आपकी जो कट ऑफ है वो कैसे कम जाने वाली है, क्यों कम रहने वाली है। और इस बार बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन होगा जिनका शायद प्रीवियस ईयर में भी ना हुआ हो, वो जो बच्चे एक आधे नंबर से रह गए थे वो भी इस बार वर्दी का सपना अपना पूरा कर लेंगे, ये मेरा पूरा पूरा यकीन है। और मेरे पास जो एनालिसिस मैंने किया है वो डेटा के बेस पे किया है, जो भी मेरे पास डेटा है। अब किसी के अंदर मान लो पचास हजार, पचास हजार है मान लो बच्चे वेस्ट बंगाल में, मैं बोलता हूँ, ठीक है। अब मैं पचास हजार का डेटा कहाँ से लाऊंगा, मेरे पास कितना होगा, सौ बच्चों का होगा, दो सौ बच्चों का होगा, सो मैं उन्हीं के ऊपर ही तो एनालिसिस करके बताऊंगा। आप मुझे कहते हो कि सर एनालिसिस आपने ऐसा कर दिया, भाई 200 बच्चों के हिसाब से मैं बिल्कुल एक्यूरेट हूँ, मैं अब पिचानवे भी नहीं बोल रहा, मैं बोल रहा हूँ 200 बच्चों के हिसाब से मैं 200 परसेंट सही हूँ, मुझे कोई गलत नहीं कर सकता 200 के हिसाब से, ठीक है। सो उन्हीं के हिसाब से मैंने किया है और उसी के हिसाब से मैं मानता हूँ ये ठीक भी रहेगा। और आखिर मैंने अपनी वीडियो में बोला भी है कि प्लस माइनस दो नंबर का एरर आप जरूर लेके चलना। मैंने सिंपली बोला है, अगर किसी भाई को लगता है कि तीन नंबर कट ऑफ नहीं जाती, प्लस दो कर ले भाई, पांच नंबर चली जाएगी। भाई डेटा के हिसाब से अगर तुझे लगता है तुम उस स्टेट से हो और तुम्हें लगता है कि वो कट ऑफ ऊपर जानी चाहिए तो प्लस दो कर ले, और प्लस दो से प्लस तीन भी हो जाए तो मेरा नाम बदल देना आप, ठीक है ना। प्लस दो से अगर चली जाए ऊपर तो तुम मेरा नाम बदल देना। अगर मैंने तीन बताई है तो पांच से ऊपर चली जाए तो तुम देख लेना, अगर पांच से ऊपर चली जाए। मैंने अगर छह बताई है, अगर आठ से ऊपर चली जाए तो मेरा नाम बदल देना। प्लस माइनस दो मैं बोल रहा हूं यहाँ पे, हर वीडियो में मैंने बोला है, ठीक है। सो ये कंप्लीट एनालिसिस है। और जो प्रीवियस ईयर का बार बार जो तुम ढींढरा पीट रहे हो, तो भैया ऐसे ही मुझे कोई ऐसा वैसा मास्टर मत समझ लेना कि दो सौ रुपये का माइक लगा के आ गया और तुम्हारे सामने मुंह उठा के जो भी बात है वो बोलनी शुरू कर दी। हर एनालिसिस को अपनी जेब में पर्चा बना के रखता हूँ ताकि कोई भी बात हो तो आप मुझसे कभी भी पूछ सकते हो, क्योंकि ssc gd सिर्फ एक चीज नहीं है, ये दिल में बसने वाली भर्ती है, बहुत बड़ी भर्ती है, जिसके लिए हम सब बहुत प्रयत्न कर रहे हैं कि आप तक सही सटीक जानकारी पहुंचे, और ये भी हम प्रार्थना कर रहे हैं कि आप सभी का सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। सो अभी इसके बाद मैं वो एनालिसिस लगा रहा हूँ, वो एनालिसिस देखना और उसके बाद जो है आप वीडियो को एंड कर सकते हो। और फिलहाल वीडियो में इतना ही, हम जो है ये वाला एनालिसिस रखेंगे, नेक्स्ट एनालिसिस इसके बाद चलेगा। वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच, नमस्कार।
तो किसी भी भर्ती के स्टार्ट होने से लेकर एंड होने तक एक शेड्यूल जारी किया जाता है और जो डिपार्टमेंट है वो उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग काम करता है। हमारे सामने ssc gd 2024 का शेड्यूल है, इसके अकॉर्डिंग आपका PST, PT, DV, DME and RME तेईस नौ दो हज़ार चौबीस को स्टार्ट हुआ है और आठ ग्यारह दो हज़ार चौबीस को एंड हो जाएगा। और ये जो सारा प्रोसेस है ये टोटल 39 डेज यहाँ पर चलने वाला है। अब फर्स्ट सेवन डेज यानी तेईस नौ दो हज़ार चौबीस को जब ये स्टार्ट हुआ था तो इसके शुरू के सात दिन एक सेंटर के ऊपर 100 कैंडिडेट्स को बुलाया गया था। अब सात दिन के बाद एक सेंटर के ऊपर 100 से बढ़ाकर 130 से 140 कैंडिडेट्स को बुलाया गया। अब 105 टोटल सेंटर्स बनाए गए थे और 59 आरएमई सेंटर्स हैं वो यहां पर बनाए गए थे। अब 39 डेज आपका ये सारा प्रोसेस चलेगा। अब ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट 10 दिन का टाइम यहां पर लगेगा। आपका जो PST, PT, DV, DME and RME का जो रिजल्ट है वो एसएससी को सबमिट करने में, यानी कि 9/11/2024 से लेकर 21/11/2024 तक आपका जो रिजल्ट है इस सारे प्रोसेस का 39 डेज का ये एसएससी को सबमिट कर दिया जाएगा। अब सबमिट करने के बाद 14 दिन का 14 डेज का टाइम यहां पर लगने वाला है, यानी कि 22/11/2024 से लेकर 7/12/2024 तक आपका जो रिजल्ट है वो यहां पर डिक्लेयर कर दिया जाएगा, सारा जो डेटा है उसको प्रोसेस करने के बाद, ठीक है। तो ये तो रहा आपका शेड्यूल। अब बात करते हैं अपने मेन एनालिसिस के बारे में। सो देखिए, जो वैकेंसीज हैं वो हैं छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह। आप सभी लोग जानते हैं ssc gd 2024 की वैकेंसी छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह है। अब यहाँ से आपको वीडियो को बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा, बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, क्योंकि सारा यहाँ पर डेटा कैलकुलेशन का वर्क है। सारी चीजें मैं समझाता जाऊंगा, अब समझा समझते हुए यहाँ पर चलना। टोटल कॉल फॉर फिजिकल, अब देखिए फिजिकल के लिए टोटल कितने बच्चों को बुलाया गया था? तीन लाख छियालीस हजार चार सौ चार कैंडिडेट्स, ठीक है। अब physical, medical and RME start, start कब हुए थे? तेईस नौ दो हजार चौबीस से। फिजिकल, मेडिकल, आरएमई एंड कब होंगे? आठ ग्यारह दो हजार चौबीस को, यानी कि आठ नवंबर दो हजार चौबीस को। First seven days candidates call, पहले सात दिन कितने कैंडिडेट्स को बुलाया गया? सौ कैंडिडेट्स को एक सेंटर के ऊपर, जो कि पीछे मैंने आपको शेड्यूल के अंदर दिखाया था। Total call for seven days, इन सात दिन के अंदर टोटल कितने कैंडिडेट्स को फिजिकल के लिए बुलाया गया? सौ कैंडिडेट्स एक सेंटर पर, एक सौ पांच सेंटर बनाए गए हैं और सात दिन यानी कि तिहत्तर हजार पांच सौ कैंडिडेट्स को बुलाया गया था पहले सात दिन के अंदर। अब after seven days candidates call, सात दिन के बाद जो सौ दिन के, जो सौ कैंडिडेट्स एक सेंटर पर बुलाए गए थे सात दिन के लिए, उनके बाद कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जाना है? एक सौ चालीस पर सेंटर, ठीक है। अब यहां पर total call in बत्तीस डेज, बत्तीस डेज के अंदर कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा? तो बत्तीस डेज का मतलब टोटल थर्टी नाइन डेज आपका फिजिकल चलने वाला है, मेडिकल आरएमई चलने वाला है। सात दिन का हमने ले लिया तिहत्तर हजार पांच सौ, तो बचे कितने? बत्तीस दिन। अब बत्तीस दिन में कितने आएंगे? अब तीन लाख छियालीस हजार चार सौ चार टोटल थे, उसमें से तिहत्तर हजार सात दिन का हमने निकाल दिया तो बच गए दो लाख बहत्तर हजार नौ सौ चार। ये कैंडिडेट्स कितने दिन के अंदर बुलाए जाएंगे? बत्तीस दिन के अंदर फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। Physical pass percent for first seven days, पहले सात दिन के अंदर आप सभी लोग जानते हैं शुरू के अंदर आपका फिजिकल स्टार्ट हुआ था, सो वहां पर बच्चे घबराए भी हुए थे, जो बच्चे हैं उनको कोई आइडिया भी नहीं था, तो जो पास का रेशियो था वो बहुत कम था, यानी कि चालीस से पैंतालीस परसेंट ही था और कई जगह तो इससे भी डाउन था, बट ओवरऑल हम लेकर चलते हैं चालीस से पैंतालीस परसेंट, ठीक है। Present in the first seven days, पहले सात दिन के अंदर आप सभी लोग देखोगे एब्सेंट भी बहुत ज्यादा थे बच्चे, जिनकी फिजिकल की तैयारी नहीं थी, जिनका भी तैयार नहीं था या और भी किसी को कोई दिक्कत थी, वो फिजिकल देने ही नहीं आए। ऐसे में पचास से पचपन प्रतिशत का ही जो रेशियो था, प्रेजेंट रेशियो, वो यहां पर चल रहा था। सो अगर मैं कहता हूं तिहत्तर पांच सौ टोटल बुलाए गए थे और इसमें से पचपन प्रतिशत ही वहां पर प्रेजेंट थे फिजिकल देने के लिए, तो चालीस हजार चार सौ पच्चीस, चालीस हजार चार सौ पच्चीस जो कैंडिडेट्स हैं वो प्रेजेंट थे क्या करने के लिए? फिजिकल देने के लिए, ठीक है भाई। अब total physical pass for first seven days, पहले सात दिन के लिए कितने बच्चों ने फिजिकल को पास किया? चालीस हजार चार सौ पच्चीस टोटल जो फिजिकल देने के लिए आए थे, पैंतालीस प्रतिशत बच्चों ने फिजिकल पास किया, यानी कि अठारह हजार एक सौ इक्यानवे कैंडिडेट्स ने टोटल फिजिकल को पास किया आउट ऑफ तिहत्तर हजार पांच सौ कैंडिडेट्स में से, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं प्रेजेंट आफ्टर सेवन डेज, सात दिन के बाद कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जाना था। यहाँ पर, अ, प्रेजेंट कितने कैंडिडेट्स प्रेजेंट थे आफ्टर सेवन डेज, तो सात दिन के बाद जो रेशियो है ये एकदम से बढ़ गया, लोगों को आइडिया लग गया कि कैसे क्या कुछ हो रहा, हो रहा है, कैसे बच्चे फिजिकल को पास कर रहे हैं, क्या कुछ सिस्टम चल रहा है। तो जो अटेंडेंस थी वो यहाँ पर चली गई सत्तर प्रतिशत तक यहाँ पर, ठीक है। तो दो लाख बहत्तर हजार नौ सौ चार का पैंसठ परसेंट अगर मैं यहाँ पर निकालता हूं, क्योंकि कहीं पर कम था कहीं पर ज्यादा था, तो ओवरऑल अगर मैं निकालता हूं तो मैं मानता हूं पैंसठ प्रतिशत जो है वो यहां पर रेशियो रहा होगा कि आफ्टर सेवन डेज। तो एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ सतासी ऐसे कैंडिडेट्स थे जो फिजिकल के लिए प्रेजेंट रहे होंगे आफ्टर सेवन डेज, बत्तीस दिन के लिए, ठीक है। अब यहां पर physical pass percent after seven days, अब सात दिन के बाद जो पैंतालीस प्रतिशत का रेशियो था वो भी बढ़कर साठ से पैंसठ प्रतिशत हो गया, क्योंकि लोगों को पता लग गया, बच्चों को हौसला आ गया। अब वो भी कितना चला गया, साठ से पैंसठ प्रतिशत। अब यहां पर total physical pass after seven days, अब सात दिन के बाद टोटल कितने फिजिकल पास करेंगे, प्रेजेंट कितने थे, एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ सतासी टोटल बत्तीस दिन के अंदर, ठीक है। अब एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ सतासी का मैं मैक्सिमम पैंसठ परसेंट निकालता हूं तो वो निकल कर आता है एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ दो, यानी कि लास्ट के जो बत्तीस दिन है, सात दिन हटाने के बाद उसके अंदर एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ दो जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने फिजिकल को यहां पर पास किया होगा या टोटल पास अभी करेंगे। अगर एक आइडिया मैं लेकर चलता हूं एवरेज, तो total physical pass in thirty nine days, total उनतालीस दिन के अंदर कितने बच्चों ने टोटल फिजिकल फिजिकल पास किया होगा। अभी मेडिकल और रीमेडिकल की बात नहीं हो रही है, तो वो यहां पर हो रही है एक लाख पंद्रह हजार तीन सौ दो प्लस अठारह हजार एक सौ इक्यानवे, यानी कि बत्तीस दिन प्लस सेवन डेज का मिला के जो कि टोटल बचता है एक लाख तैतीस हजार चार सौ तिरानवे। और हम यहां पर एक एवरेज ले लेते हैं एक लाख चालीस हजार, कुछ कम या कुछ ज्यादा लमसम हम ले लेते हैं एक लाख चालीस हजार कैंडिडेट्स ने फिजिकल को यहां पर पास किया होगा, या इन पूरे लास्ट के उनतालीस दिनों के अंदर एक लाख चालीस हजार जो कैंडिडेट्स हैं वो यहां पर फिजिकल को पास करेंगे, ठीक है भाई। यहां तक आपको डेटा समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं टोटल फिजिकल पास इन उनतालीस डेज कितने हो गए, एक लाख चालीस हजार या एक लाख तैतीस हजार चार सौ तिरानवे, लेकिन हम लमसम लेकर चलेंगे एक लाख चालीस हजार कैंडिडेट्स यहां पर, ठीक है। टोटल मेडिकल रीमेडिकल या फिर आप बोलते हो फाइनल परसेंटेज कितने पास हुए, अप्रोक्सीमेट सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत, यानी कि एक चालीस में से मेडिकल वगैरह में से पिचहत्तर प्रतिशत जो कैंडिडेट्स हैं वो यहां पर पास हो रहे हैं। स्टार्टिंग में मेडिकल को हार्ड लिया गया था, लेकिन जब बच्चे ज्यादा बाहर होने लगे तो मेडिकल के अंदर जो है छूट दे दी गई, बच्चों के इजीली जो छोटे मोटे पॉइंट्स थे उनमें भी क्लियर कर दिया गया, और जो ये रेशियो है।
वो पिचहत्तर प्रतिशत तक यहाँ तक चला गया। और लास्ट तक भी आप देखोगे सिर्फ 20 से 25 प्रतिशत ही बच्चे मेडिकल रीमेडिकल में बाहर होंगे, बाकी पिचहत्तर प्रतिशत जो कैंडिडेट्स हैं वो इजीली अपना मेडिकल रीमेडिकल क्लियर कर लेंगे। अब total medical and final pass in 39 days, तो एक लाख चालीस हजार टोटल मैं कह रहा हूं, उसका पिचहत्तर प्रतिशत मैंने मैक्सिमम निकाल लिया, वैसे 70 परसेंट तक ये रेशियो जाएगा, तो वो ये आपका बनता है एक लाख पांच हजार ये, और मैं यहां पर लमसम अगेन ले रहा हूं एक लाख दस हजार जो बच्चे हैं वो फाइनली आपके मेडिकल रीमेडिकल फिजिकल को यहां पर पास करेंगे। तो हमारे पास सारा रेशियो निकलकर कितने तीन लाख छियालीस हजार में से बने एक चालीस, और एक चालीस का फाइनल निकल कर आ गया एक लाख दस हजार कैंडिडेट्स यहां पर, ठीक है। यानी कि अब जो कंपटीशन है वो कितने बच्चों के अंदर है, एक लाख दस हजार, ठीक है। चलो अब यहां पर अगर हम बात करते हैं total physical pass in 39 days, आपको पता है एक लाख चालीस हजार। टोटल मेडिकल पास आपको पता है एक लाख दस हजार। टोटल वैकेंसी है छियालीस हजार छह सौ सत्रह, ठीक है। ये तो क्लियर है सारी चीजें। पर सीट कंपटीशन कितना रहेगा, एक लाख दस हजार कैंडिडेट्स हैं, छियालीस हजार छह सौ सत्रह यहां पर सीटें हैं, तो एक सिंगल सीट के ऊपर तीन कैंडिडेट्स यहां पर फाइट कर रहे हैं भाई, ठीक है। यानी कि एक सीट के ऊपर तीन फाइट कर रहे हैं, एक को ज-, अ, नौकरी मिल जाएगी और दो बच्चों को यहां पर बाहर कर दिया जाएगा। इतनी चीज क्लियर हो गई है। कैंडिडेट्स एलिमिनेटेड, कितने कैंडिडेट्स को बाहर करना पड़ेगा, एक लाख दस हजार में से लिए तो जाएंगे छियालीस हजार छह सौ सत्रह, क्योंकि वैकेंसी ही इतनी है, तो यहां पर छियालीस हजार छह सौ सत्रह को एक लाख दस हजार में से घटा दिया तो तिरसठ हजार तीन सौ तिरासी कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनको यहां पर कट ऑफ बढ़ाकर घटाकर बाहर यहां पर इनको करना पड़ेगा, क्योंकि लेने छियालीस हजार छह सौ सत्रह ही कैंडिडेट्स है फाइनल, ठीक है। चलो अब पॉइंट टू डिस्कस, ये मेन पॉइंट्स हैं। कंपटीशन नाइदर लो और नोर हाई, कंपटीशन है वो ना तो लो है ना हाई है, लेकिन वो यहाँ पर मॉडरेट है, बहुत ज़्यादा लो भी नहीं है और बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं है, पर मॉडरेट है क्योंकि एक सीट के ऊपर तीन कैंडिडेट्स का यहाँ पर कंपटीशन है भाई, ठीक है। अब 12% जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर एक से तीन मार्क्स के अंदर हैं, जिनके कट ऑफ से एक से तीन नंबर ऊपर है, वो है बारह प्रतिशत कैंडिडेट्स। तिहत्तर प्रतिशत कैंडिडेट्स हैं जिनके पांच से दस नंबर कट ऑफ से ज्यादा हैं, दस प्रतिशत कैंडिडेट्स हैं जिनके दस से बारह नंबर कट ऑफ से ज्यादा हैं, और पांच प्रतिशत कैंडिडेट्स हैं जिनके बारह से पंद्रह नंबर कट ऑफ से ज्यादा है। अब यहां पर सोर्स क्या है ये भी देख लीजिए। इंफॉर्मेशन है Google track recorder and YouTube comments और various channels included my channel and offline centres. भाई मैंने और मेरी टीम ने सबसे पहले गूगल ट्रेंड रिकॉर्डर एक आती है ऐप जो सभी चीजों के ट्रेंड्स को रिकॉर्ड करती है, उसका ये यहां पर ये हमने रेशियो निकाले हैं। इसके अलावा कम से कम हमने हजारों थाउजेंड प्लस हमने कमेंट्स उठाए हैं मेरी खुद की वीडियो से, बहुत सारी वीडियोज के नीचे से, और वहां पर बच्चे क्या अपने मार्क्स बता रहे हैं उनको एनालिसिस किया है। इवन।
ऑफलाइन जो लाइब्रेरीज है, सेंटर्स हैं, कोचिंग्स है, वहाँ पर भी हमने जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे भी डेटा कलेक्ट किया है और उनके बाद ये जो डेटा है वो यहाँ पर निकल कर आया है कि बच्चों के कितने मार्क्स यहाँ पर हैं, ठीक है। और मेनली यहाँ पर तो मैं कहूँगा कि हमने हजारों प्लस जो कमेंट्स हैं उनको बेस बनाया है, क्योंकि जो ऑफलाइन लाइब्रेरीज थी उसमें मेरे को मेरे स्टेट का तो पता चल रहा था बट अदर स्टेट का नहीं पता लग रहा था। सो इसलिए हमने कमेंट्स को यहाँ पर मेन टारगेट बनाया और गूगल ट्रेंड रिकॉर्डर, रिकॉर्डर से भी हमने, अ, जो है आपके रिकॉर्ड्स निकाले हैं। बट कमेंट्स के नीचे हमें बहुत हेल्पफुल मिला, हर बच्चे ने अपने कमेंट कर रखे थे और उससे हमें आइडिया लग गया कि कितने प्रतिशत बच्चों के मार्क्स कितने कट ऑफ से ज़्यादा है, ठीक है। यहां तक मुझे नहीं लगता आपको कोई भी दिक्कत रही होगी, सारी चीजें आपकी क्लियर हो गई होंगी। अब अगर बात करते हैं टोटल फाइनल पास कैंडिडेट से 1,10,000। अब अगर मैं रिकॉर्ड्स की बात करूं, रिकॉर्ड का मतलब इस रिकॉर्ड की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए 12% कैंडिडेट्स के 1 से 3 नंबर ज्यादा हैं कट ऑफ से, यानी कि 1,10,000 का 12% 13,200 कैंडिडेट्स। सेकंड, 73% कैंडिडेट्स के 5 से 10 नंबर ज्यादा हैं, वो कितने बन गए अस्सी, अस्सी हजार तीन सौ कैंडिडेट्स। 10% कैंडिडेट्स के 10 से 12 नंबर ज्यादा हैं कट ऑफ से, तो वो कितने बन गए हैं 11,000 कैंडिडेट्स। और 5% कैंडिडेट्स के 12 से 15 नंबर ज्यादा हैं, वो यहां पर कितने निकलते हैं 5500 कैंडिडेट्स। ये यहां पर सिंपली एज पर रिकॉर्ड मैंने जो आपके टोटल पास कैंडिडेट्स थे उनमें से मैंने यहां पर ये आपका निकाल दिया है कि कितने कैंडिडेट्स के कितने नंबर यहां पर एक्स्ट्रा यहां पर बन रहे हैं, ठीक है भाई। चलिए अब अगर मैं आगे बात करता हूं, टोटल फाइनल पास कैंडिडेट्स हैं 1,10,000 यहां पर, ठीक है, 1,10,000 यहां पर टोटल फाइनल, अ, जो है वो कैंडिडेट्स यहां पर है। अब 100% जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो यहां पर कौन होंगे, 11,000 कैंडिडेट्स प्लस 5500। यहां पर देखिएगा ये जो 11,000 प्लस जो 5500 कैंडिडेट्स हैं, 11,000 और जो 5500 कैंडिडेट्स हैं ये तो 100% सिलेक्ट रहेंगे, क्योंकि टोटल 16,500 जो कैंडिडेट्स हैं इनकी कट ऑफ से कितनी भी ऊपर जाओ, क्योंकि जिनके नंबर 10 से ऊपर हैं, 15 से ऊपर हैं, अब कट ऑफ चाहिए 2 नंबर बढ़ो, 5 बढ़ो, चाहे 10 नंबर बढ़ो, ये 100% सिलेक्शन लिस्ट में आएंगे। तो यानी कि 16,500 जो कैंडिडेट्स हैं, यानी कि 11,000 10% वाले और 5% वाले 5500 कैंडिडेट, ये तो 100% सिलेक्ट होने हैं, ठीक है, यानी कि 16,500 कैंडिडेट्स तो यहां पर सिलेक्ट हो ही हो जाएंगे। अब इसके बाद टोटल 100% सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं 16,500 कैंडिडेट्स, ठीक है। अब कैंडिडेट्स आउट ऑफ कंपटीशन हो जाते हैं 10,000। वैसे तो यहां 12% का मैंने लिया है, लेकिन 2% वो कैंडिडेट्स हैं जिन स्टेट्स की कट ऑफ एक या आधा नंबर जैसे अंडमान वगैरह की बढ़ेगी तो वो 2% कैंडिडेट्स वहां चले जाएंगे। बाकी जिनके एक नंबर या 2 नंबर हैं 10% के अंदर जो आ रहे हैं वो कंपटीशन से ऑलरेडी आउट हो गए हैं, यानी कि यहां पर 13,200 जो कैंडिडेट्स हैं वो ऑलरेडी ही कंपटीशन से आउट हो गए हैं, ठीक है। अब रिमेनिंग कैंडिडेट्स जो फाइटिंग के लिए बच गए वो बच गए 80,300, जिनके 5 से 10 नंबर ऊपर है यहां पर। अब फाइटिंग बिटवीन कैंडिडेट्स छियालीस हजार छह सौ सत्रह टोटल वैकेंसीज हैं, सोलह हजार पाँच सौ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके नंबर ऊपर हैं, तो वो यहाँ पर ऑलरेडी सिलेक्ट हो जाएंगे। तो तीस हजार एक सौ सत्रह एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स हैं जो अस्सी हजार तीन सौ में से लिए जाएंगे। अब कैंडिडेट्स एलिमिनेट कितने हो गए? अस्सी तीन सौ माइनस तीस हजार एक सौ सत्रह, यानी कि पचास हजार एक सौ एक सौ तिरासी कैंडिडेट्स हैं, इनको यहां पर जो है बाहर किया जाना है। अब जो कट ऑफ बनेगी वो बनेगी पचास हजार एक सौ तिरासी कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। अब यहां पर कुछ चीजें याद रखने वाली है, कुछ पॉइंट्स यहां पर देख लेते हैं कि हर दो नंबर के ऊपर हजारों जो कैंडिडेट्स हैं वो यहां पर एलिमिनेट हो जाते हैं। अब यहां पर जो ये मैंने सोलह हजार कैंडिडेट्स आपको बताए हैं, अब ये जो सोलह हजार कैंडिडेट्स बताए हैं, अब इन सोलह हजार कैंडिडेट्स में से कितने बच्चे फिजिकल को पास करेंगे, कितने बच्चे मेडिकल को पास करेंगे, कितने बच्चे री मेडिकल को पास करेंगे, अभी ये डाटा है, ये यहां पर कंप्लीट नहीं है। पहली बात, जो भी चीजें बोलूंगा क्लियर बोलूंगा, कोई भी वो नहीं है। पहली बात, कितने बच्चे इन सोलह हजार में से मेडिकल, री मेडिकल और फिजिकल को पास करेंगे, ये डाटा अभी किसी के पास नहीं है, मेरे पास नहीं, किसी के भी पास नहीं है, ठीक है भाई। दूसरा, यहां पर जो ये बच्चे हैं जो मैंने बताया था तेरह पांच सौ, तेरह हजार दो सौ जो कंपटीशन से आउट है, ये ऑलरेडी आउट ही रहेंगे, ये डेटा सही है, क्योंकि जो एक से दो नंबर है वो चाहे फिजिकल को पास करे चाहे ना करे, वो कंपटीशन के अंदर नहीं आएंगे दस प्रतिशत। अब जो अस्सी हजार तीन सौ का रेशियो है, ये मेन कंपटीशन यहां पर रोल प्ले करेंगे, मेन कंपटीशन इनके पीछे होगा, मेन कट ऑफ का खेला इनके ऊपर खेला जाएगा, क्योंकि सोलह हजार में से क्या पता कितने बच्चे बाहर हो जाएंगे। सोलह हजार में से आप मान लो, जो मैं सोलह हजार बता रहा हूं, जिनके नंबर कट ऑफ से पंद्रह या दस नंबर ऊपर हैं, इनमें से हो सकता है पांच हजार लोग ही सिलेक्ट हो, या हो सकता है इनमें से आठ हजार ही हो, ठीक है। ऐसे में जितने कम बच्चे होंगे उतना ही कंपटीशन अस्सी हजार जो, अ, चार सौ का जो है इनके अंदर से यहां पर आपका कंपटीशन बढ़ जाएगा, ठीक है ना। अब यहां पर जितने बच्चे कम सिलेक्ट होंगे उतने ही बच्चे यहां से ज्यादा सिलेक्ट होंगे, और जितने कम बच्चों को बाहर करना पड़ेगा उतनी ही कट ऑफ यहां पर कम जाएगी। अब जैसा कि मैंने आपको बोला, हर दो नंबर के ऊपर थाउजेंड्स, हजारों जो हैं बच्चे बाहर हो जाते हैं। सो अगर मैं पचास हजार बच्चों की बात करता हूं नॉर्मली, तो चार प्लस नंबर, चार नंबर या चार प्लस नंबर जो है, अगर इतने नंबर बढ़ जाते हैं तो सीधे सीधे जो पचास हजार बच्चे हैं वो यहां पर एलिमिनेट हो जाएंगे। क्योंकि एक चीज और नोट करना, जो पचास हजार बच्चे हैं ना, इसमें ओबीसी कैटेगरी भी है, एससी कैटेगरी भी है, एसटी कैटेगरी भी है, ईडब्ल्यूएस भी है, अनरिजर्व भी है। सो चार से पांच नंबर ओवरऑल सारी कैटेगरीज का अगर मैं आपको बताता हूं तो चार से पांच नंबर अगर बढ़ गया तो यहां पर सभी कैटेगरीज के लगभग पचास हजार बच्चों को ही अपने साथ लेकर चला जाएगा। ऐसा मेरा इस पूरे एनालिसिस से मानना है, ठीक है। अभी आज की इस वीडियो में मैंने सिर्फ आपको एनालिसिस बताया है और एक आइडिया बिल्कुल सिंपली दे दिया है। चार से प्लस नंबर, चार नंबर के आसपास जिसके भी हैं या चार प्लस जिसके भी नंबर हैं, कुछ कैटेगरीज के अंदर अगर मैं बात करूं एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी तो हाई जाती है, ईडब्ल्यूएस की भी रहती है। इन कैटेगरीज की अगर मैं बात करता हूं या फिर कुछ जगह पर ईडब्ल्यूएस ओबीसी की मैं बात करता हूं तो कुछ जगह पर तीन से चार नंबर पर भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। लेकिन कुछ जगह पर जहां पर रेड जोन है वहां पर चार प्लस, जैसा कि मैंने बोला पांच से छह नंबर या लगभग सात नंबर तक भी आपकी कट ऑफ बढ़ाई जा सकती है। बट मोस्टली फोर प्लस अगर आपके हैं तो आप मान सकते हो कि आप रेस के अंदर अभी हो। और कैटेगरी वाइज अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर हो तो आपको पांच प्लस यहां पर हो जाएगा। अदर कैटेगरीज में हो तो आप फोर प्लस नंबर अगर आपके हैं तो आप इजीली आप अपने आप को रेस के अंदर अपना कंसिडर कर सकते हो, ठीक है।